चलो एग्जाम्पल लिखें। <clears throat> पहला काम है कि मैं आपको याद दिला दूं कैसे करते थे, याद तो आ जाएगा पर एक आध एग्जाम्पल से फ्लो बनेगा हमारा। Cost of project, cost of project का मतलब कैश आउटफ्लो की कैश इन, कैश आउटफ्लो, पैसा जा रहा है सर, पैसा जा रहा है हमारा दो लाख रुपए आज। Cash inflows at the end of third year, पैसा आएगा। अब तो मुझसे कैलकुलेटर ले लिए, अब मैं यहाँ कुछ भी लिखूंगा ले <laughs> फिर होश उड़ जाएगी कैसे आएगा यार, क्योंकि मुझे भी नहीं मालूम। <laughs> नहीं नहीं नहीं, मजाक कर रहा हूँ, रख लो भाई। आप सीरियस क्यों ले रहे हो? <laughs> नहीं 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 लगेगा इसके बाद, नहीं तो ये लोग तो है क्यों नहीं। या यार two nine zero one one five. Okay, अब ध्यान से समझना मैं क्या क-, पहले, पहले कैलकुलेशन से पहले समझ लो। हम किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहे हैं, पैसा कब लग रहा है? आज। पैसा आएगा two nine zero one one five कब? ऐसा कोई बिजनेस देखा है? मतलब पैसा लगा रहे हो आज किसी प्रोजेक्ट में, किसी बिजनेस में, तीन साल तक कुछ भी नहीं आएगा और सीधा लास्ट में आएगा। तो हम ये सब टाइम पास कर रहे हैं, ऐसा तो होगा नहीं, कुछ और ही होगा, पर इसे सीखने को मिलेगा कि आईआरआर कैसे लगे। ऐसा भी रियल इस्टेट आज खरीदते हैं, होल्ड कर लेते हैं, दो तीन साल बाद बेच देते हैं, तो उससे रिटर्न तो पता लग जाएगा हमको, ठीक है, चल जाता है। पर याद रखना ये हर साल नहीं आने वाला, सिर्फ थर्ड ईयर में आने वाला। अब बताओ कि यार रिटर्न कितना कमा रहा है, आईआरआर क्वेश्चन मार्क। एक आम आदमी रिटर्न कैसे बोलता, सुनो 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 सुनो, आम आदमी रिटर्न कैसे, यार दो लाख लगाया, दो नब्बे आया, परसेंटेज बोलो कितना परसेंटेज कमाया। बिल्कुल सिंपल आम आदमी की तरह, दो लाख लगाया, दो नब्बे आया, परसेंटेज में बोल दो, वो आ गया कितना साल का, तीन साल का, तो हर साल का कितना, डिवाइडेड बाय थ्री, है ना। पर हम सीए लोग हैं ना, तो वैसे ही करेंगे। चलो टेक्निकल थोड़ा आईआरआर निकालना, आईआरआर।
हाँ थर्ड ईयर में आ रहा है। सर पेज पलटा सकते कि बिल्कुल। लो। क्या फ्लो था यार दो दिन पहले। हम्म। मतलब एक भी जीरो में भी काम चला है। थर्टीन पॉइंट टू जीरो पता नहीं मेरे पास तो है नहीं। कुछ तो निकालते थे। <laughs> आर और आर को प्यार से I R R हाँ वही है ना यार मैं तो समझ गया। नहीं नहीं I R R वही है जो आप आर निकाल रहे हो उसी को I R R बोलते हैं। नहीं हो नहीं रहा है वो आपको कर रहे की। Thirteen point two zero percent एक आंसर मेरे पास आया है। आएगा आएगा। थर्टीन पॉइंट टू जीरो हाँ चल जाएगा बेटे। थर्टीन पॉइंट टू जीरो परसेंट ये तीन साल का मिला के कि हर साल? ये तीन साल का मिलाकर है कि हर साल का है? <laughs> मैडम आर ये तीनों साल का मिलाकर टोटल है कि पर एनम है? पर एनम है। ठीक पर एनम हाँ ना यार पर एनम पता है आपको विशेष बात मैं देख रहा हूँ जिसने आंसर दिया बिल्कुल सही मैं थोड़ा घूम कर ऐसा देखता हूँ तो फिर आंसर चेंज कर देते हो मुझे समझ में नहीं आ रहा कि पर एनम ही तो है ये। निकला क्या डर्टी पावर लगाया था? हाँ। दूसरा किस हिसाब से करते हैं? वो trial and error method interpolation करके पहले दस परसेंट से लेंगे फिर पंद्रह कौन सा वाला ज़्यादा अच्छा है? ये वाला पर ये काम नहीं आएगा आगे काम नहीं आएगा। अगला एग्जाम्पल अब इंपॉर्टेंट है।
आपका नहीं आया? नहीं, सुनो, फेस टू फेस का ये फ़ायदा है कि टीचर को आप आगे नहीं बढ़ा सकते, जैसे आप फास्ट फॉरवर्ड करके देखते हो। मुझे <laughs> यार ये देखो दो लाख ऐसा करते थे, one plus R to the power three, और यहाँ लिखते थे two nine zero one one five, और ये डिवाइड हो जाएगा और पावर वन बाई थ्री कर देंगे। It means ये दो लाख लिखा और पावर वन बाई थ्री, तो ये आएगा one point one three two zero के आसपास, माइनस वन करेंगे तो आंसर आ जाएगा। आ गया सभी का। चलो नेक्स्ट एग्जाम्पल, अब थोड़ा हायर लेवल पे, अब आज की क्लास स्टार्ट कर रहे हैं। आप लोग ना क्वेश्चन पूछते नहीं हो, पता नहीं या पूछने की आदत नहीं है, जबकि मेरी ऑनलाइन भी क्लास चलती है ना, इतने मैसेज आते, इतने मतलब ऐसी ऐसी चीज़, जैसे अकाउंटिंग पढ़े हो ना, एक एग्जाम्पल के तौर पर अकाउंटिंग में एक होता है यार डेबिट, सुना है नाम, और एक क्या होता है क्रेडिट। डेबिट को क्या लिखते हैं डी आर, क्रेडिट को क्या लिखते हैं सी आर। तो बच्चे ये भी पूछते कि सर सुनो ना, इधर आर समझ में आता, इधर तो आर लगा भी नहीं है, तो आर इधर क्यों लगाया, कभी सोचा है? <laughs> एक्चुअली ये लैंग्वेज यहाँ की है नहीं, ये इटली की लैंग्वेज है, और वहाँ डेबिट नहीं लिखा जाता, वहाँ लिखा जाता है डेबिर, इसलिए वो लोग क्या लिखते थे, अब हमने कॉपी पेस्ट किया, हमने कहा कॉपी पेस्ट करेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा, तो आर को हमने टी कर दिया, पर ये एज इट इज कॉपी कर लिया, मतलब हम उतने एक्सपर्ट नहीं थे कॉपी पेस्ट। अब हम एग्जाम्पल लिख रहे हैं, एग्जाम्पल लिखो, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट, कॉस्ट एक लाख, एक सेकेंड, एक लाख लिख लिया क्या? गुड, कैलकुलेट, मैं परेशान करूंगा आपको, है ना। तीन लाख साठ हजार चार सौ अस्सी, चलो ठीक, तो बुरा नहीं लगना चाहिए, चार सौ अस्सी इतना पैसा आज लगा रहा है, और हर साल पैसा आएगा। अब हर साल आ रहा है, इसको आप बोलते हैं सी एफ ए टी, या इसको कैश इनफ्लो भी बोल सकते हैं। सर कितना रुपए आ रहा है हर साल? ये आ रहा है हर साल एक लाख रुपए पर एनम।
सर कितने साल आ रहा है, लाइफ कितनी है, लाइफ भी लिख देता हूँ, पाँच साल। तो बताओ आईआरआर कितना आएगा, हम कितना रिटर्न कमा रहे हैं। It's most important. अगर मैं आईआरआर आपको समझा दिया ना तो मेरा जीवन सफल हो जाएगा, मुझे ऐसा लग रहा है। अब थोड़ा दिमाग चलाना पड़ेगा। लगा कितना रहे हो, हर साल कितना आ रहा है, मतलब पाँच साल तक आ रहा है, टोटल कितना कमा रहा है, मतलब यार कमा तो रहा है, वो परसेंटेज चाहिए। सर अगर हम आंसर बता दे तो, तो समझ लेना वो गलत है, ठीक है। आगे <laughs> कोई मतलब ही नहीं, मैं जानता हूँ नहीं निकलेगा आपसे, जो पढ़ाई नहीं वो निक-, उसका आंसर निकलेगा कैसे, बस इतना। क्या सर डर्टी पावर लग सकता है? सवाल ही पैदा नहीं होता। याद रखना डर्टी पावर तभी लगेगा जब पैसा एक साथ आएगा किसी भी ईयर के एंड में, एक साथ, या एक साथ नहीं आ रहा है, एक लाख एक लाख एक लाख एक लाख, तो डर्टी पावर नहीं लग सकता, इम्पॉसिबल। फैक्टर वाले से भी कर सकते, पर और एक मेथड बता देता हूँ ताकि यार हम, क्योंकि मुझे, मैं आपका जो देख रहा हूँ ना फ्यूचर, वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी देख रहा हूँ, इसलिए मैं, नहीं तो ये चीज़ें मैं डिस्कस नहीं करता। It means यार हमने एक चीज़ सीखा था, आईआरआर एक ऐसा रेट है जिसपे एनपीवी जीरो या present value of cash outflow is equal to present value of cash inflows, मानते हो? अच्छा, आज कितना पैसा लग रहा है भाई? Three six zero four eight zero आएगा कितना? नहीं, एक लाख। याद है पीवीसीआई कुछ निकालते थे हर साल एक जैसा हो, एक लाख एक लाख एक लाख एक लाख, तो फैक्टर से मल्टीप्लाई करते थे। फैक्टर वो एन्युटी फैक्टर लेते थे कि इंडिविजुअल लेते थे? एन्युटी। तो यहाँ मैं क्या कर दूं, पी वी ए एफ कौन से साल में, कौन कितने साल का मिलाकर? पाँच, किस रेट पे है? अच्छा वही तो निकालना है, तो कोई बात नहीं, पी वी ए एफ ये डिवाइड हो जाएगा three six zero four eight zero divided by एक लाख।
तो बोलो कितना? Three point six zero four या सिक्स जीरो फाइव ले ले सकता हूँ, राउंडेड ऑफ करके। कैलकुलेटर उठाओ, one divided by one point one zero equal to equal to पाँच बार करो और जी टी प्रेस करो। हे भगवान, तो क्या मैंने गलत ले लिया? इसके पीछे गलती मालूम है किसकी? क्योंकि मेरा कैलकुलेटर गया ना यार। कोई बात नहीं सर, वन चार पाँच, ओके सर, ये थ्री पॉइंट सिक्स जीरो फाइव। अब मुझे भी नहीं मालूम कि यार कौन से रेट का फैक्टर है ये। तो अब सुनो एक तरीका, कि आपके पास मॉड्यूल है, एज्यूम कर रहा हूँ कि है, तो <laughs> यार भगवान पीछे टेबल हो है, किस्मत अच्छी। ये जो टेबल है कभी देखा है इसको? मैंने तो यार बेसिक की क्लास में, अच्छा वो तो फाइनल की क्लास थी तो उसमें ये लॉग टेबल नहीं है, ये प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर टेबल है। प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर, ये देखो, अब मैं आपको बता रहा हूँ, ये टेबल मैं पहले समझा देता हूँ कि क्या है। आप अकेले अकेले क्यों, इधर भी थोड़ा सा है ना, ठीक है, बाकी यहाँ से देख लेना। सुनो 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 मेरी बात, आ, मैं सारी टेबल समझा दूं आपको एक बार। हाँ सर समझा दूं, क्योंकि ये टेबल का यूज आ सकता है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में। ये पहली टेबल है जिसको बोलते हैं फ्यूचर वैल्यू टेबल। आपको पहले प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर टेबल बता दूं। ए फोर, ये जो टेबल दिख रही है ना, इसमें आप आ जाइए, ये वाला present value interest factor of rupees one करके मिला। दस परसेंट का फैक्टर निकालना आता है आपको, कैलकुलेटर उठाओ, one divided by one point one zero किया आपने तो कितना आ गया पॉइंट। वो देखो आपकी टेबल में इधर दस परसेंट दिख रहा होगा लास्ट में, क्या दिख रहा है नाइन जीरो नाइन, फिर इक्वल टू करोगे तो कितना आएगा eight to six.
Point eight
हम टेबल का यूज नहीं करते, आप किसी भी रेट का निकाल सकते हो। ये प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर टेबल है। सपोज मुझे आठ परसेंट का निकालना है, कैसे करोगे? One divided by one point zero eight equal to करोगे तो वही वाला मिलेगा जीरो पॉइंट नाइन टू फाइव। ये बात समझ में आती है आप लोग को? ठीक है। अब मैं इम्पोर्टेंट है, अब मैं जो कुछ कहने जा रहा हूँ ये मिल गया। ये वाला टेबल देखो, ए सेवन दिख रहा होगा लास्ट पेज में।
सेकंड लास्ट। अब यार मुझे 10% के हिसाब से क्यूमुलेटिव फैक्टर अभी निकाला था शायद आपने, क्यों एन्युटी फैक्टर कैसे निकाला था, 1 डिवाइडेड बाय 1.10, पांच बार इक्वल टू किया था और जीटी प्रेस किया था, तो आया था 3.79। चेक करो इसमें 10% के हिसाब से कहीं ना कहीं 3.7, पांचवें साल का 3.791 मिल रहा है, ठीक है। ऐसे आप किसी भी, तो ये टेबल और पिछली टेबल में अंतर समझ में आ रहा है। पिछली टेबल में फैक्टर दिया रहता, हालांकि हम कैलकुलेटर से निकाल रहे थे, पिछली टेबल जो किया था उसमें इंडिविजुअल ईयर का फैक्टर दिया था, इसमें क्यूमुलेटिव दिया है। और अब पेज पलटाइए, ठीक, या फिर इससे पहले वाले पेज पे वापस आइए। कौन से year, fifth year. Fifth year में ये ढूंढने की कोशिश करेंगे, मिल जाए, काश मिल जाए। देखो फिफ्थ ईयर में ढूंढ रहा हूँ, 4.853 मिला फिफ्थ ईयर में, फिफ्थ ईयर में मिल जाए 3.605, ओहो ओहो नहीं है, 10% तक तो नहीं है। अब पेज पलटाओ, पांचवें साल, ओहो मिल गया, I R R बारह परसेंट, I R R बारह परसेंट, ठीक, बस खत्म कहानी। I R R, हाँ ये कैसा क्वेश्चन हुआ, I R R is equal to बारह परसेंट। आपको टेबल नहीं मिले, लेकिन क्वेश्चन के नीचे 10% का फैक्टर, 11% का फैक्टर, 12% का फैक्टर ऐसा दे देता है, तो उन तीन कॉलम में से 3.605 ढूंढना आसान होगा। ढूंढ लेंगे सीधा I R R बारह परसेंट, ठीक, सीधा लिख दीजिए I R R बारह परसेंट। वाह, ये सबसे ज़्यादा ईजी है, बट कभी-कभी क्वेश्चन में टेबल नहीं दिया रहता, फिर तो निकालना ही पड़ेगा। वो टेबल इसलिए मैंने दिखाया क्योंकि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में आपको हो सकता है फैक्टर दे दे, इसलिए याद रखो कि ऐसे भी निकाल सकते। हाँ, ये अभी आगे चल रहे हैं ना। कभी गाड़ी वाड़ी देखने गए हो क्या शोरूम? तो जब हम शोरूम जाते हैं तो जैसे कार वार देख लिया और फिर पूछते यार मुझको तो फाइनेंस करवाना है और 5 साल के लिए कितना किस्त आएगा, तो कुछ निकालते हैं एक टेबल और उस टेबल से कुछ करते हैं और बोलते इतना है, वो यही वाला टेबल। अब जाओगे ना, अब आपको अरे यार ये टेबल तो हमारे क्लास की टेबल है, तो आपको समझ में आ जाएगा यार उससे निकलता है इक्वल इंस्टॉलमेंट। पर अभी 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 धीरे से बात, ये टेबल अभी मैं डिटेल में समझ।
यहाँ तक क्या हमको टेबल की सीरियसली जरूरत नहीं सर, कैलकुलेटर है हमारे पास, हम तो कोई भी साल का फैक्टर निकाल सकते हैं। अब यार सर अगर टेबल नहीं दिया है तो फिर कैसे करें? फिर याद करो मैंने एक मेथड पढ़ाया था, एनपीवी क्या होना चाहिए? जीरो। पहला रेट कौन सा उठाएँगे? दस परसेंट, वही उठा लिया करो, ज्यादा दिमाग नहीं चलाना। दस पे एनपीवी जीरो आ गया तो ठीक, नहीं आए तो फिर दूसरा रेट लेंगे, या तो दस से कम लेंगे या तो दस से ज्यादा लेंगे, डिपेंड करता है कि एनपीवी नेगेटिव आ रहा है या पॉजिटिव आया। आओ करें। अब जो कर रहे हैं ब्रह्मास्त्र है, इट मीन्स क्वेश्चन कोई भी क्यों ना हो, एक ही साल पैसा आ रहा हो या अलग-अलग साल पैसा आ रहा हो, कोई भी हो, अब जो मेथड कर रहे हैं वो हर एक क्वेश्चन में अप्लाई हो जाएगी, तो ज़्यादा अच्छा उसी मेथड से करें, ज़्यादा टेंशन नहीं खत्म हो जाए। चलो तो अब हमारा टारगेट क्या है? एनपीवी जीरो। काम कर, अल्टरनेटिव टू लिख दीजिए, IRR is a rate at which NPV is equal to, तो पहले रेट ले रहे हैं, लेट एज्यूम डिस्काउंटिंग रेट, कितना परसेंट ले लें? टेन। और भगवान से क्या प्रार्थना करना है? पर भगवान सुनेगा नहीं। <laughs> एनपीवी इज कितना? एक लाख हर साल आ रहा है, into three point seven nine one minus कितना था कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट? थ्री सिक्सटी फोर, देखिए three six zero four eight, NPV आएगा positive one eight one eight positive आया तो रेट इससे ज़्यादा लेना है कि कम? ज़्यादा, ये तो आपको याद रखना है, इससे ज़्यादा रेट लेना। कौन सा ले? बारह कोई बोलेगा नहीं, कैसे पता? और तेरह में पॉजिटिव आया तो मतलब ये करते जाएँगे सर, तेरह में पॉजिटिव आया, मज़ा नहीं आया, फिर चौदह में आया, तो फिर तो ऐसे में तो पंद्रह ले लेते हैं, सर बीस ले लो ना।
चौदह पंद्रह।
और ये कैसे पता लगेगा कि ये बहुत कम है, ये बहुत ज़्यादा है? ये देख कर अच्छा एक बात बताओ, आपने अठारह लिया, इन्होंने पंद्रह लिया, इन्होंने बीस ले लिया, तो क्या सबका आंसर अलग अलग आएगा? सबका आंसर एक ही आएगा, बस थोड़ा सा अंतर आएगा। जहाँ रेंज ज़्यादा बढ़ जाता है, पॉइंट के अंतर, जहाँ रेंज ज़्यादा बढ़ जाता है ना रेंज, वहाँ एक्यूरेसी खत्म होती है। तो कोशिश करना पाँच का डिफरेंस लेते हैं, हमें नहीं मालूम कि ब- इसके हिसाब से भी नहीं, हम पाँच का डिफरेंस लेते हैं और सोचेंगे क्या करना। डिस्काउंटिंग रेट कितना परसेंट? पंद्रह। एन पी वी इसी एक lakh into minus three six zero four eight zero is equal. Factors नहीं लिखा ना? नहीं, पच्चीस हजार दो सौ चौसठ। पंद्रह साल अ, कोई फैक्टर बताएगा यार?
Three point
Three point three five. पहला रेट कौन सा लिया था हमने? दस परसेंट। दस परसेंट पे जब लिया तो हमारा जो एन पी वी आ रहा था वो आ रहा था positive one eight six two और जैसे ही रेट हमने पंद्रह परसेंट लिया तो हमारा एन पी वी आ गया माइनस में two five two six four. पर हमें एन पी वी कितना करना है यार? ज़ीरो। मतलब यार जैसे ही हम पाँच परसेंट बढ़ाते हैं तो एन पी वी में चेंज आ जाता है। कितना डिफरेंस? Four three eight eight four. पर हमें तो सिर्फ one eight six two zero down करवाना है।
ओके, तो भाई ऐसा है दस तो लगेगा ही लगेगा, प्लस मैंने कहा ये परसेंटेज है तो ये भी ऊपर आ जाएगा फाइव, और फाइव के बराबर वैल्यू कितनी है four three eight eight four, और हमें चाहिए कितना one eight six two zero के लिए कितना परसेंटेज ट्वेल्व पॉइंट, जबकि एक्चुअल कितना है बारह। क्या ये एक्यूरेट है? नहीं, अप्रोक्सीमेट है पर चलेगा। तो सर कितने परसेंट तक वेरिएशन चलता? Point two five percent. It means अगर बारह परसेंट है आई आर आर, सुनना ध्यान से, अगर बारह परसेंट है और किसी का आ रहा है ट्वेल्व पॉइंट वन टू, किसी का आ रहा है ट्वेल्व पॉइंट जीरो फाइव, चलेगा, किसी का आ रहा है इलेवन पॉइंट एट टू तो भी चल जाएगा, मतलब थोड़ा सा वेरिएशन चलेगा पॉइंट टू फाइव हो जाएगा। कौन सा वाला मेथड ज़्यादा अच्छा है? ये, ये करो, खुश रहो, कुछ नहीं सोचना है फिर कि क्या दिया, जो भी दिया होगा हम ऐसे करेंगे सर, बात खत्म। बना लोगे? चलो एक बार देख लेता हूँ, यहाँ तक हो गया। कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट एक लाख, सी एफ फर्स्ट ईयर, और चलो पाँच साल। सर पहले साल कितना आ रहा है? Twenty five thousand, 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 फिर थर्टी थाउजेंड, फिर ट्वेंटी फोर थाउजेंड।
कितने परसेंट से स्टार्ट करूँ यार? लिखे कि पहले कैलकुलेटर से एक बार देख ले। टेन से ही नेगेटिव आ गए, चलो वही ले लेते हैं। टेन परसेंट पे ही नेगेटिव कितना आया है? फाइव। टेन परसेंट पे तो नेगेटिव आ गया। अब दूसरा रेट कौन सा लेना पड़ेगा? टेन से ज़्यादा कि टेन से कम? कम। तो चलो पाँच परसेंट पे देखते हैं, पॉजिटिव आ जाए। इसको शॉर्टकट अगर आप नहीं आता है तो फिर बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी आपको। एनपीवी शॉर्टकट जो मैंने बताया था ना, कैलकुलेटर ट्रिक, उससे निकालना पड़ेगा। कैसे करते थे यार मालूम है? Twenty five thousand divided by one point one zero equal to M plus बीस हज़ार दो बार इक्वल टू एम प्लस सत्ताईस हज़ार एक दो तीन प्लस एक दो तीन चार एम प्लस और चौबीस हज़ार एक दो तीन चार पाँच M plus M R C minus five zero six five six six या सिक्स फाइव, चलो पॉजिटिव। एट सेवन अब सवाल ये है कि पहले फाइव परसेंट लिखूँ कि पहले दस लिखूँ? फाइव, कोई दिक्कत नहीं, दस से भी हो सकता था, बस वो दस लिख के फिर माइनस लिखना पड़ता। हाँ फाइव से लिख लेते।
तो फाइव परसेंट पर एनपीवी है एट सेवन फाइव नाइन, ठीक है, सिक्स जीरो, ठीक है, और दस परसेंट पे फाइव जीरो सिक्स फाइव, और मुझे चाहिए ज़ीरो, ठीक है, बाकी तो कर लोगे। फाइनल आंसर कितना आ रहा है? बस एक कंडीशन है, अगर इत, इतनी सी भी बात समझ में नहीं आई ना तो पूछोगे कि सर ऐसे करना है। अगर आपको कैलकुलेटर में टू प्लस टू भी नहीं आ रहा ना तो वो भी पूछोगे, आप उसकी चिंता मत करो कि मैं नहीं बताऊंगा, हंड्रेड परसेंट मैं बताऊंगा, पूछना पड़ेगा आपको मुझे कैसे समझ में आए, तो समझ में तो आपको आ जाएगा, दिख रहा है। आईआरआर से हम कैसे डिसीजन लेते हैं? अगर सिंगल ही प्रोजेक्ट है तो greater than cost of capital है ना यार, हायर। और एनपीवी पे मैं सिंगल ही प्रोजेक्ट की बात करते हैं, एनपीवी के हिसाब से सिंगल प्रोजेक्ट में कैसे डिसीजन लेते हैं? एनपीवी पॉजिटिव होना, आईआरआर के हिसाब से आईआरआर ज़्यादा होना चाहिए किससे? Cost of capital. Example cost project एक लाख, लाइफ चार साल, फर्स्ट ईयर सेकंड फोर्थ ईयर, चार ही साल का प्रोजेक्ट, forty five thousand, three thousand, fifty five thousand, of 43,000, cost of capital 10 per per annum, whether project should be accepted or not. कैसे करोगे काम जरा बताओ? किसने कहा? आईआरआर निकाल के कंपैरिजन करेंगे कॉस्ट ऑफ कैपिटल। आपने एनपीवी क्यों बोला था? नहीं, एनपीवी शब्द आपने अभी यूज किया था ना, एनपीवी क्यों बीच में आया था यार? अच्छा, एनपीवी निकाल सकते, रेट तो दिया है नहीं, कुछ लिखा नहीं है। क्या एनपीवी से काम हो सकता है? हाँ यार, अब ये मैं आईआरआर नहीं पढ़ाता ना तो अभी आप इतना पक्का नहीं देते, आप बोलते हैं हाँ सर कैलकुलेटर चलता है एनपीवी निकाल लेते हैं। अब क्योंकि आपको एक्स्ट्रा नॉलेज हो गया तो अब कंफ्यूजन क्रिएट हो गया कि आईआरआर से निकाले कि एनपीवी से निकाले, पर क्वेश्चन में लिखा रहेगा एनपीवी और आईआरआर दोनों से बताना, एनपीवी से भी मेथड से भी बताना, आईआरआर। तो पहले एनपीवी निकालोगे, और सर क्वेश्चन में कुछ नहीं दिया है तो एनपीवी, अगर क्वेश्चन में मैं ये लिख नहीं, नहीं लिखता तो आप एनपीवी, एनपीवी कैसे निकलते याद है? पीवीसीआई माइनस पीवीसी, फॉर्मूला लिख दूं क्या आप लोग? एक्सेप्ट करें जी। हाँ, एनपीवी पॉजिटिव आ रहा है, कितना आ रहा है बेटे? Three two nine two three. Accept. Sir सुनो ना, जैसे क्वेश्चन आता है एग्जाम में सीधा एनपीवी लिखकर छोड़ देंगे, चलेगा ना? हाँ वो सब लिखना, ये, ये लिखना पड़ेगा है ना, आप शॉर्टकट मत मार देना।
हाँ, कैलकुलेटर आंसर शीट के साथ चिपकाना पड़ेगा, आपको लिखना पड़ेगा ये। हाँ, चालीस हजार divided by one point one zero power one plus पचास। हाँ हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। क्या कर रहे हो क्यों नहीं, मतलब निकाल ही क्यों रहे हो आईआरआर? जरा बताओ कि क्योंकि आपको डिसाइड करना है, ज्यादा ही आएगा। सोचो ना यार, थोड़ा गहराई से सोचो, गहराई से। अगर एनपीवी पॉजिटिव है तो एक्सेप्ट, तो एनपीवी पॉजिटिव है तो आईआरआर ज्यादा ही आएगा, तो वो भी एक्सेप्ट। नहीं, मैं ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करवा रहा हूँ, इतनी बारीकी से कोई नहीं समझाएगा आपको। तो सर इसका मतलब सर बेहतरीन मजा आ गया, एनपीवी से एक्सेप्ट तो आईआरआर से भी, हाँ पीआई से भी एक्सेप्ट। तो इट मीन्स ये हुआ कि एनपीवी और आईआरआर हमेशा डिसीजन एक जैसा ही देता है। हाँ अगर सिंगल है, अगर अलग अलग है तो हो सकता है किसी प्रोजेक्ट का एनपीवी ज्यादा आ जाए, किसी का आईआरआर। इस पे टोटल चार क्वेश्चन चिपकाया है आपके मॉड्यूल ने, इसलिए ये बात किया। खैर अभी तो आप आईआरआर निकालो, प्रैक्टिस हो जाएगी। हाँ जी, अगला पाँच, हाँ सीधा बीस परसेंट, पाँच के डिफरेंस में कितना आ रहा है? अच्छा वो भी नहीं आ रहा है, पंद्रह परसेंट में आ रहा है पंद्रह हजार छः सौ छियासी। तो आपका दिल कर रहा है कि चलो बीस लेते हैं, किस्मत खराब ही रही तो फिर पच्चीस लेना पड़ेगा।
पॉजिटिव मत बोलना, मैंने कहा ना किस्मत ही खराब है क्या। फोर सेवन एट एट, तो सर पच्चीस पे जाते हैं फिर तो। अब ये मत बोलना इस पे भी पॉजिटिव है, हाँ क्योंकि यार बहुत ज़्यादा डिफरेंस घटा ना एनपीवी ज़बरदस्त ढंग से। Negative six two two seven negative. अब जब इंटरपोलेशन करोगे तो कौन-कौन से रेट का करो,
टेन और ट्वेंटी फाइव सॉरी
बहुत ज़्यादा गैप में दिक-, दिक्कत होता है। अगर मैं सलाह दूं तो ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव का।
ट्वेंटी
तो सर ये आप टाइम पास के लिए लिख रहे थे कि नहीं, मुझे मालूम था जरूरत पड़ने वाली है। <laughs> ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव का करोगे ना तो ज़्यादा है। हाँ एक्यूरेसी खत्म हो। Twenty two point one seven, twenty two point one seven final answer. नहीं आ रहा डिफरेंस मतलब प्लस
देखो फोर सेवन एट एट से
नहीं है,
<laughs>
मैं डिफरेंस फाइव डिवाइडेड बाय
हाँ वही तो।
वही तो कर रहे थे हम।
हाँ इंटू डिफरेंस से करें।
Four seven eight eight.
ना अंतर होता है आप में और फाइनल वाले बच्चों में। मैं फाइनल भी पढ़ाया था अभी बीच में फेस टू फेस, बिल्कुल शांत, चलने दो सर, यही ज़िंदगी है हमारी। इसी इंटर में अलग बात होती है सर, हम भी ऐसे हो जाए। <laughs> आ गया आंसर। चलो, तो इसका इसका मतलब हमने टोटल छः मेथड्स पढ़ लिए हैं। मुझे ये नहीं मालूम कि आपको याद होगा कि नहीं होगा।
I R R.
Terminal value, C F A T, पता नहीं क्या क्या पढ़ लिया था। <laughs> पर यकीन मानो इतना ही है Capital Budgeting, और ज़्यादा है नहीं। पर इतना है कि अब हमको रिप्लेसमेंट अभी नहीं, अभी रिप्लेसमेंट के लायक नहीं हुआ आप। अ, क्या लगता है रिप्लेसमेंट क्या होता होगा, ऐसे ही पूछ रहा हूँ। हाँ, जैसे गाड़ी खरीदा, अभी दो साल हुए मेरी गाड़ी को, डिसीजन ये लेना है कि उसी को कंटिन्यू करूँ, उसको बेच के नया गाड़ी ले लूँ। नया गाड़ी में फ़ायदा भी हो सकता है, एक्स्ट्रा जाएगा पर हो सकता है माइलेज बढ़े, ऐसी बहुत सारी बात है। पर अभी वहाँ नहीं, अभी और थोड़ा हो गया exam in A in B cost. Sir क्या खरीदने का सोच, एसी। अच्छा एसी भी दो टाइप की होती है, एक सस्ती भी आती है, एक महँगी भी आती है, पता ना आपको, कुछ फाइव स्टार बोलते हैं, अजीब सी बात। तो बताओ, एक एक लाख रुपए की है तो ज़्यादा नहीं हो गए, और एक है एक लाख चालीस। मैंने पूछा भी भैया ये महँगी क्यों है, वजह क्या है, इसे फ़ायदा क्या है आखिर? बोले जो इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस है ना उसका है रनिंग कॉस्ट, रनिंग कॉस्ट बोल दूँ, हाँ ऑपरेटिंग कॉस्ट या रनिंग कॉस्ट। बोले जो इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस है ना इस पे आता है बीस हजार रुपये पर एनम।
और सर इस पे कितना आता है बताओ? कम ही आएगा, महँगी चीज़ खरीद रहे तो इसलिए तो खरीद रहे हैं। और सर इससे आ रहा है सत्रह हज़ार रुपये पर एनम इलेक्ट्रिसिटी। और सर क्या लगता है कितने साल चलेगी लाइफ? पाँच साल। और इसको भी पाँच साल लिया, हालाँकि कुछ और भी ले सकता था, अभी धीरे से आएँगे उस। और सर पाँच साल बाद क्या लगता है बेचेंगे ना सर? क्या लगता है कितने की बिकेगी? नहीं मतलब थोड़ा इधर उधर बोलो, कंफ्यूज जाओगे ना सर, मतलब ज्यादा नहीं बोलोगे है ना, पंद्रह हजार ठीक है, ये हो गए। अच्छा इसकी बात करूं, तीस हजार रुपये डबल की बिकेगी। Which machine should be purchased, cost of capital लेना पड़ेगा। कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना परसेंट? दस में ना दिक्कत है ना यार, एग्जाम में ना कुछ भी लिखा रहे, पंद्रह बीस दस से करके आते हैं बच्चे, एक्सपीरियंस है इतना। सर कुछ अच्छा सा लो, चलो ट्वेल्व परसेंट। अब भाई ऐसा है, क्या एनपीवी निकाला जा सकता है? मतलब पैसा कितना आएगा मशीन खरीदा तो कैसे आएगा? हाँ ना यार, पर दिक्कत क्या है बेटे कि यार पैसा आएगा कैसे? एसी खरीद रहा हूँ मैं, पैसा तो आएगा ही नहीं। तो मुझे जो डिसीजन है वो एनपीवी के बेसिस पे नहीं देना होगा, मुझे देखना पैसा किसमें कम लग रहा है, टोटल पैसा। इसमें शुरू में कितना लग रहा है एक लाख, और हर साल कितना लग रहा है बीस बीस हजार, कितने साल तक? पांच साल तक। तो पांच साल का मिलाकर बताओ बीस बीस हजार। हे भगवान से ये लोग प्रेजेंट वैल्यू है ना, <laughs> ये मिल-, मिलाकर बता दोगे और ये भी मिलाकर बता दोगे, और फिर देखेंगे किसमें कम लग रहा। इट मीन्स यार कैश इनफ्लो नहीं दिया है, ठीक है, तो हम कैश आउटफ्लो के बेसिस पे डिसीजन लेंगे। और कौन सी मशीन खरीदेंगे जिसमें पैसा कम लग रहा। सर नोट हो जाए इस पे तो, हाँ okay. If cash inflows are not given then decision is taken on the basis of लोअर पीवीसीओ। तो पीवीसीओ निकाल रहे हैं। शुरू में ये पैसा जाएगा एक लाख और बीस बीस हजार कितने साल तक जाएगा? पाँच साल, उसका फैक्टर और ये पंद्रह हजार लास्ट में माइनस कर देंगे। सर पहला क्वेश्चन है ना, प्लीज़ आप करवाओगे प्रॉपर प्रेजेंटेशन से तो अच्छा लगेगा। तो लिखोगे पीवीसी। सबसे पहले बात किसकी कर रहे हैं हम लोग? मशीनें। कितना जा रहा है? एक लाख प्लस और कितना जा रहा है? बीस हज़ार। बीस हज़ार का फैक्टर चाहिए मुझे। कितने परसेंट के हिसाब से? बारह परसेंट के हिसाब से पाँच साल का three point six zero five. क्या हो गया आपकी मेमोरी का? उसी पे तो हम फंसे थे। हाँ यार उसी पे तो फंसे थे यार, कैसे? मैं सोचा मेरी मेमोरी का three point six zero five plus plus नहीं सर माइनस है ना, पैसा आएगा, ये पैसा जा रहा है तो जो आएगा उसको हम यहाँ माइनस में दिखा देंगे। पंद्रह हजार मल्टीप्लाई थ्री पॉइंट, हाँ तो मैं तो मजाक कर रहा था, आखिरी साल का फैक्टर बताओ। फाइव सिक्स जीरो ठीक, बता दो कितना पैसा। वन सिक्सटी थ्री फाइव, इन्होंने आपने पूरा ले लिया होगा ना इसका।
Eighty nine. Three five eight nine.
One six three
हे भगवान,
तो फाइव नाइन फाइव
अब तीन बच्चे,
तीन करके नाइन्टी नाइन्टी फाइव आ रहा है।
मेरा कैलकुलेशन तो और खराब है, फाइव नाइन्टी फाइव आ रहा है।
हाँ।
<laughs> अभी ये कैलकुलेशन,
अरे तो उससे क्या होगा?
हाँ
मैं ये गलत आ
हाँ वो तो पूरा कैलकुलेटर से ही हो जाएगा ना, M plus M M minus
eight nine ऐसा है जब वो पूरा ले रहा है।
नहीं ले सकते, अलाउ नहीं है। अगर जो लिख रहा है आपको वही लेना पड़ेगा। आप लोगों ने पूरा ले लिया फैक्टर। अब ऐसे ही किसका निकालना है यार मशीन भी, One four double nine four five. गलत है बोल दो। फैक्टर तो वही है। हाँ फिगर चेंज हो। वाह कितना अच्छा लगा,
One eight four two seven five.
कितना विश्वास था।
One eight
One
seven five
one eight four हे भगवान, यहाँ तो मशीन ही खरीद, गलत खरीद लेते हैं आप।
Two seven five.
नहीं मुझे विश्वास है मेजोरिटी। मेरा जो रिकॉर्डेड क्लास चलता है, लाइव तो चलो ठीक है, रिकॉर्डेड क्लास चलता है ना, इतनी गलतियाँ होती है मुझसे और मैं तो कर देता हूँ आगे, फिर कोई बताने वाला नहीं है। और लेक्चर जब देखते सर सुनो ना ये तो गलत किया आपने, मैं हो गया वो रिकॉर्ड खत्म, <laughs> अब जो है मैंने कौन सी मशीन खरीदे? ए। हाँ मैं पूछ रहा हूँ कौन सा मशीन? ए लिख लो, machine A should be purchased. अब बहुत काम की चीज, इसको मल्टीप्लाई कर रहा है, ये बीस हजार क्या है? रनिंग एक्सपेंसेस कब के है सर? पर एनम। उसको मल्टीप्लाई किया, कितने साल का है फैक्टर? पाँच साल का, तो मल्टीप्लाई करने से कितना आया जरा, जरा बताओगे? सेवेंटी टू वन हंड्रेड। ये क्या चीज़ है बताओगे? नहीं, जो रनिंग कॉस्ट है हर साल का बीस बीस हजार रुपए, उसका प्रेजेंट वैल्यू।
है ना, उसका पीवीसीओ बोल सकते हैं, उसका प्रेजेंट वैल्यू सेवेंटी टू वन हंड्रेड। कौन से वाले फैक्टर से मल्टीप्लाई किया, थ्री पॉइंट सिक्स जीरो। अगर मैं आपको बोलता हूँ फैक्टर है थ्री पॉइंट सिक्स जीरो फाइव और प्रेजेंट वैल्यू है सेवेंटी टू वन हंड्रेड, तो क्या एनुअल खर्चा निकाल सकते हो? डिवाइड कर देंगे, seventy two one hundred divided by three six, three point six zero five, simple ही की बात है। हर साल का कितना आएगा, बीस हजार। इट मीन्स यार अगर प्रेजेंट वैल्यू देगा और कहेगा कि हर साल का, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आ सकता है, हर साल का बताओ, तो कुछ नहीं करना है, एनुअल, हर साल का मैं एनुअल बोलूं, एनुअल बताइए, तो एनुअल हम ऐसे, मतलब सर एनुअल निकाल रहे हैं तो हम ऐसे निकाल सकते हैं डिवाइड करके। अगला एग्जाम्पल, हाँ ये वाला जो एग्जाम्पल किया था ना, इसको इम्पोर्टेंट लिख दीजिए क्योंकि इंस्टीट्यूट इस पे ज़्यादा फोकस किया, और अब जो लिख-, बनाने जा रहा हूँ एग्जाम्पल वो भी बहुत ज़्यादा example. Machine A, machine B, cost of machine one lakh और one lakh fifty thousand, C F A T, C F A T दिया हूँ, जैसे सी एफ ए टी दिया हूँ मतलब क्या निकलेगा, N P seventy thousand per annum, एक लाख रुपया लगा रहा है, हर साल कितना आएगा, सत्तर हज़ार रुपये। ये मशीन थोड़ी सी महँगी है, इस पे ज़्यादा पैसे, और सर कितना आएगा, seventy eight thousand per annum. Life क्योंकि सस्ती मशीन है तो ही साल चलेगी, और क्योंकि महँगी है तो थोड़ा सा ज़्यादा चलेगी, तीन साल। और सेल्वेज नहीं है मान लो। Cost of capital ten percent per annum, which machine should be purchased. अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं बोला है, एनपीवी निकालिए, मशीन ए का NPV two one four eight eight four three nine seven four. ठीक है, कौन सी मशीन खरीदे? बी। बस एक दिक्कत, दिक्कत ये है कि यार ये जो कमाई हो रही है कितने साल में हो रही है? दो, और ये समय तीन साल, कंपैरिजन कैसे हो सकता? एनुअल निकाल लेते हैं ना यार, इक्विवेलेंट निकाल लेते हैं, सबका एनुअल निकाल लेते हैं। अगर एनुअल निकालेंगे, ये दो साल में कमाई होगी तो हर साल का कितना, ये तीन साल में हर साल का कितना, इक्विवेलेंट कर रहा है। It means जब भी लाइफ अलग अलग है, पहला क्वेश्चन आया जिसमें लाइफ अलग अलग है, अगर लाइफ अलग अलग है तो आपको एनुअल निकालना पड़ेगा, तभी कंपेरेबल हो सकता। इट मीन्स इफ, एक नोट लिखें सर, ये एग्जाम्पल से भी क्वेश्चन इंस्टीट्यूट पूछता है बहुत ज़्यादा। Note, if lives of project are not equal, then decision is taken on the basis equivalent करना ही पड़ेगा। कॉस्ट में इक्विवेलेंट तो आपने प्रोसेस कॉस्ट पे खूब किया। Equivalent NPV, equivalent annual, equivalent annual NPV बोलते annual, equivalent annual N.
बताओ, इक्कीस हज़ार चार सौ अट्ठासी रुपया कमा रहे हैं दो साल में, तो हर साल का कितना? One zero seven four four. कैसे निकाला? वाह, याद करो, याद करो, आपसे मैंने यही तो पूछा था, ये कितने साल का है? पाँच साल का, तो हर साल का कितना? तो डिवाइडेड बाय फाइव क्यों नहीं किया भाई? सर फाइव नहीं होगा, डिवाइड किससे होगा? फैक्टर से, ठीक है। तो ये फॉर्मूला है नहीं, ये कॉमन सेंस है, पर मैं फॉर्मूला लिखा NPV divided by present value annuity factor, ठीक है, ओके। मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन, ये बाकी और भी मैं रिसर्च कर सकता हूँ, नहीं करना है अभी हमारा एग्जाम पास में, तो ये वाला आपको समझना पड़ेगा, आपको फैक्टर से मल्टीप्लाई। यहाँ पहले वाले प्रोजेक्ट में कितने साल का, दो साल के फैक्टर से डिवाइड कर दीजिए। एनपीवी कितना आया था यार? Two one four double eight, और दो साल का फैक्टर कितना आया था? One point seven three five. Answer बोलो, one two three eight five. ऐसे बी, बी का एनपीवी कितना आया था और तीन साल का फैक्टर कितना? One sixty eight. अभी भी कौन सा प्रोजेक्ट करोगे? बी ही करोगे, तो यही वाला करेंगे अभी। यस, किस्मत से कभी-कभी अपोजिट भी आ सकता है। अब बोलोगे कि machine B should be purchased due to higher equivalent annual NP. ये काम कब करोगे? जब लाइफ अलग-अलग रहेगी। हाँ जी, लिख मॉर्निंग।
कभी कभी ये लीजिंग, लीजिंग थोड़ा बहुत आइडिया है कौन, कौन सा अकाउंटिंग इंस्टेंट था इसमें ना, थोड़ा बहुत लीजिंग का आएगा तो टेंशन मत लेना, क्योंकि वैसे भी आपका पढ़ा हुआ है लीजिंग। अच्छा सुनो ना, तो फिर थोड़ा सा पूछ लो, जैसे मैं कार लेने गया, कार फाइनेंस करवाना, फाइनेंस जनरली किसी बैंक से करवाया, मान लो मैंने इस स्टेट बैंक से, एसबीआई से फाइनेंस कर, गाड़ी घर ले आया, तो वो जो गाड़ी है वो किसके नाम से रहेगी, मेरे नाम से कि बैंक के नाम? पाँच साल लाइफ पाँच छः साल है मान लो, पर मैंने फाइनेंस करवाया, गाड़ी का रजिस्ट्रेशन किसके नाम से रहेगा? मतलब बैंक का कोई लेना देना, ऑनरशिप मेरी रहेगी, मतलब मैं लाकर बेच सकता हूँ।
रिस्क वगैरह गाड़ी को कुछ भी होगा तो
बेच नहीं सकते जब तक
रुक जाओ, फिर, फिर, फिर रुक जाओ। गाड़ी लाया, यहाँ तो वैसी पार्किंग को जगह नहीं थी तो बाहर खड़ी किया, चोर आया गाड़ी ले गया, चोर बेच सकता है कि लीगली? क्यों?
चोरी का <laughs> चोरी का
मतलब ऑनरशिप, ऑनरशिप उसकी नहीं है, ऑनरशिप किसकी है? मेरी।
बैंक की है।
अच्छा बैंक की है,
जब तक आप
बैंक की ऑनरशिप चला सकता हूँ। चला है बाहर, ट्रैफिक पुलिस है, बोले कौन है मालिक? छोड़ो, आगे बात करेंगे इस पर।
वो बेनिफिशियल ओनर। और अब हम लॉ में जा रहे
अच्छा मैं जो ऑनर है वो बेच सकता है कि नहीं?
नहीं बेच सकते।
आ, है ना।
हैं।
हाँ।
नहीं। बैंक बेच ओनर
बट अभी देखो अपन बैंक से
गाड़ी का रजिस्ट्रेशन किसके नाम से रहेगा? मेरे नाम से ये
बैंक के नाम से तो नहीं।
तो मैं नहीं बेच सकता। अच्छा रजिस्ट्रेशन मतलब ऑनरशिप ना यार। चलो इंस्टॉलमेंट पे नहीं किया, क्या होगा? पक्का वो बेच सकता है क्या?
हाँ।
हाँ वो बेच सकता है। वो अपना रेंट लोन नहीं।
चोर नहीं बेच सकता, क्यों? क्योंकि ऑनरशिप नहीं है। बैंक
हाँ।
मतलब उसके पास ऑनरशिप है। अरे यार आप मुझे कंफ्यूज कर रहे हो, मैं आगे बढ़ रहा हूँ, कोई मतलब नहीं, कोई मतलब नहीं है। अब जब लीज पढ़ाऊँगा ना इसमें तब बात करेंगे, अब यहाँ तक हमारा काम खत्म हो गया। अच्छा कुछ राज राज ही रहे तो अच्छा।
वो
एक एनओसी लेनी पड़ती है।
उसके बाद हम गाड़ी बेच सकते हैं, ऐसा बोल रहे हैं। अच्छा चलो तो फिर एक बात और पूछ लेता हूँ। ऑनरशिप में बैंक का मान रहा हूँ। अभी ठीक है, क्योंकि मैं बेच नहीं सकता। अब यहाँ तक ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं। डेप्रिसिएशन होता है ना कि यार डेप्रिसिएशन लगाने से एक्सपेंसेस कम होते हैं और टैक्स भी कम देना होता है।
हाँ वो आप क्लेम करोगे।
मेरे दोस्त की बिल्डिंग है, उसका डेप्रिसिएशन मैं लगा सकता हूँ क्या? क्यों?
रिस्क ऑन रिवॉर्ड
अच्छा ऑनरशिप उसकी है।
अगर उसके पास रहता है।
वो आपके पास है।
ऑनरशिप कब ट्रांसफ़र होती है? कभी ये शब्द सुना है कि ये लीजिंग फाइनेंशियल लीज के केस में ऑनरशिप कब ट्रांसफ़र होती है? पाँच साल बाद। जब लास्ट इंस्टॉलमेंट दूँगा तब ऑनरशिप ट्रांसफ़र, ऐसा पढ़ा है ना यार आप लोग? हाँ हायर परचेस ही है, एक ही तो बात है हायर परचेस और लीजिंग, मानते हो? तो ऑनरशिप अभी किसकी है? बैंक की।
बैंक की।
हाँ बैंक की, दिल खुश कर दिया बैंक। अब सवाल ये है कि मुझे डेप्रिसिएशन लगाना, मेरे दोस्त की बिल्डिंग है तो मैं अपनी बुक्स में डेप्रिसिएशन लगा सकता हूँ कि नहीं? क्योंकि ऑनरशिप किसकी है? दोस्त की। तो कार पे डेप्रिसिएशन लगा सकता हूँ क्या? ऑनरशिप किसकी है? हाँ
पर आपके बुक्स में दिख रही है ना आपकी बुक्स में कार दिख रही है।
पर यूज़
आप भूल गए मैं सीए हूँ और मैंने अकाउंटिंग भी पढ़ रखा हूँ, बात करूँगा। अभी क्या मैं आपको भटकाना नहीं चाहता, मैं जब वो टॉपिक पे आऊँगा ना तब बात करूँगा। ये तो वक्त बताएगा। क्वेश्चन था यार, बहुत अच्छा क्वेश्चन था, इससे नहीं करवाना चाहिए मुझे, पर अभी मेरे पास क्वेश्चन नहीं है, बुक नहीं है और हमारा लगभग Capital Budgeting खत्म हो चुका। ऐसी Capital Budgeting की देखो तो हम एमसीक्यू, Capital Budgeting की ऐसी कौन सी टेक्निक है जिसमें कॉस्ट ऑफ कैपिटल की जरूरत नहीं पड़ती है? ऑप्शन, ऑप्शन है, ऑप्शन है, ऑप्शन है, ऑप्शन है। NPV, cost of capital, cost of capital वो दस परसेंट है, उसकी जरूरत पड़ती है कि नहीं? एनपीवी में पड़ती है, आईआरआर में
हायर
तो डिसीजन कैसे लोगे? डिसीजन लेने के लिए तो पड़ेगा ना यार। पीआई में,
आई में तो चाहिए।
पेबैक पीरियड में, पेबैक पीरियड में नहीं पड़ती है, डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड में पड़ती है, इसलिए मैंने अलग टेक्निक लिखा।
हे भगवान, कैसा क्वेश्चन। म्यूचुअली एक्सक्लूसिव प्रपोजल क्या होता है, ऐसा पूछ रहा है। ये भी कोई क्वेश्चन है पूछने। जब cost of capital IRR, cost of capital, सुनना ध्यान से, कॉस्ट ऑफ कैपिटल आईआरआर से ज़्यादा है, आराम से सोचो, IRR cost of, cost of capital IRR से ज़्यादा मतलब आईआरआर कम है, तो क्या प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करना चाहिए? ऑप्शन तो था, ऑप्शन और या रिजेक्ट कर देना चाहिए या न्यूट्रल, पता नहीं क्या करेंगे, ऐसा भी कोई क्वेश्चन है यार। बहुत लो लेवल के एमसीक्यूज दे रखे हैं। खैर अभी हमारे पास बुक नहीं है। एक क्वेश्चन और था जो मुझे, अ, या तो इसमें होगा तो मैं करवा देता हूँ, या तो फिर मुझे एग्जाम्पल लेकर ही कर मिल गया। आ, अगर आप सोच रहे हो कि इसमें जितने क्वेश्चन दिए उतने ही करना है तो हमारा कोर्स दस दिन में ख़त्म हो जाए। बहुत कम क्वेश्चन है, बहुत कम क्वेश्चन, इसमें कुछ नहीं होने वाला है। तो इसमें उस टाइप का दिया नहीं है कुछ। लिखो लिखो लास्ट एग्जाम्पल। अब हम सीधा क्वेश्चन ही बनाएँगे। और ये वाला, ये वाला एग्जाम्पल में इम्पोर्टेंट लिख लेना, क्योंकि इसमें एक अलग कॉन्सेप्ट था। इसमें स्पेशली क्या चीज़ पढ़े थे, अगर लाइफ अलग अलग है तो क्या करना। इससे पहले वाले एग्जाम्पल में क्या पढ़ा था, अगर कैश इनफ्लो नहीं दिया है तो आउटफ्लो के बेसिस पे। लास्ट एग्जाम्पल, इसके बाद हम क्वेश्चन के लिए तैयार। या मैं आपकी मदद नहीं करूँगा, खुद सोचना, थोड़ा सा अलग रहेगा। सर दो मशीन है, ए और बी, कॉस्ट एक लाख पचास हज़ार और एक अस्सी हज़ार, रनिंग एक्सपेंसेस तीस हज़ार रुपये और थर्टी फाइव थाउजेंड। सर ये पर एनम है ना, पर एनम। लाइफ पाँच साल, आठ साल, लाइफ भी अलग है सर, और सेल्वेज भी डालता हूँ थोड़ा सा मसाला। सेल्वेज कोई टैक्स वैक्स का झंझट है नहीं, है ना, तो सेल्वेज जो है वो ले लेंगे हम। तो सेल्वेज इसका कितना आएगा, बीस हज़ार रुपये, और इसका ले लिया चालीस हज़ार, और कॉस्ट ऑफ कैपिटल ले लेते हैं पंद्रह percent per annum. Which machine should be purchased? क्या सी एफ ए टी पॉसिबल है? नहीं, रनिंग एक्सपेंसेस है तो सी एफ ए टी तो, तो अभी आपको मालूम है काम क्या करना पड़ेगा, कैश आउटफ्लो निकालना पड़ेगा, वो आपको आता है। एक बार वो निकाल लो, फिर लाइफ के विषय में सोचेंगे बाद में, पहले वो तो निकालना ही पड़ेगा आपको। तो आप निकाल लीजिए present value of cash outflow. अभी करवाए हूँ इस टाइप का क्वेश्चन, उस, सर उसमें तो आपने सरल वाला करवाया था दो साल और तीन साल, अब थोड़ा बड़ा वाला है।
कोई है जो बताएगा मशीन एक आउटफ्लो कितना? विश्वास कर।
Four zero six two zero.
टू फोर जीरो पक्का? Two four zero six two
Three two
three अगर मैं बात करूं तो ऐसा देखकर लग रहा है मशीन बी अच्छा है यार। मशीन बी नहीं, मशीन बी नहीं, मशीन बी नहीं, मशीन ए अच्छा, आउटफ्लो जिसमें कम है, पर जिंदगी इसकी पाँच साल है, इसकी आठ साल है। ये पैसा टोटल कितने साल में जा रहा? पाँच, और ये आठ, कंपैरिजन नहीं हो सकता। अब हमको निकालना पड़ेगा, क्या नाम बोलो? इक्विवेलेंट एनपीवी नहीं, पीवीसी। का फॉर्मूला प्लीज लिखवा दो, PVCO divided by PVAF। सर ये नोट्स जो हम बना रहे हैं कहाँ काम आने वाला है? सीए फाइनल। वापस यही पढ़ाता हूँ मैं बच्चों को, बताऊँ। हाँ जी, फाइनल आंसर। इतना कॉन्फिडेंस कम क्यों हो गया है? <laughs> सेवन सेवन डबल टू। अभी भी कौन सा अच्छा?
हो गया। अब हम एग्जाम्पल नहीं कर पाएंगे क्योंकि जो भी कॉन्सेप्ट्स था वो मैंने करवा दिया। अब पहले हमें बुक्स से क्वेश्चन पर करने पड़ेंगे और उसके बाद फिर रिप्लेसमेंट, कैपिटल राशनिंग है। इट मीन्स सर तीन क्लासेस, तीन चार क्लास, तीन क्लासेस अगर तीन तीन घंटे की होती, तीन क्लासेस भी नहीं लगेगी तो हमारा ख़त्म हो जाएगा कैपिटल राशनिंग। बुक्स अभी अवेलेबल नहीं है, कल तक हो जाएगी बुक, ठीक है। तो अभी तो डेढ़ ही घंटे की क्लास हमें करना पड़ेगा, आज की भी क्लास हमें डेढ़ ही घंटे की। फिर जब हमारा फ्लो बनेगा, बुक्स आ जाएगी, फ्लो बनेगा तो फिर ब्रेक ले लेकर पढ़ लिया। काश आप समझ पाते। हाँ जी छुट्टी। <laughs>